नमस्कार, ये AKASHVANI है। अभी आप तादू याजो से समाचार सुनेंगे। पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गांधीनगर में महिला सशक्तिकरण की जी ट्वेंटी मंत्री स्तरीय बैठक के उद्घाटन सत्र को संबोधित किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज उत्तर प्रदेश और दक्षिणी राज्यों के एनडीए सांसदों से मुलाकात करेंगे। मणिपुर हिंसा के मुद्दे पर विपक्षी दलों का हंगामा, दोपहर दो बजे तक के लिए लोकसभा की कार्यवाही स्थगित। हरियाणा हिंसा में 116 लोगों को गिरफ्तार किया गया। भारत वेस्ट इंडीज के खिलाफ ट्वेंटी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय श्रृंखला का पहला मैच कल त्रिनिदाद और टोबैगो में खेलेगा। समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि महिला नेतृत्व में विकास दृष्टिकोण महिला सशक्तिकरण का सबसे प्रभावी तरीका है। गांधीनगर में महिला सशक्तिकरण की जी ट्वेंटी मंत्रिस्तरीय बैठक के उद्घाटन सत्र को संबोधित करते हुए उन्होंने महिलाओं के विकास में आने वाली बाधाओं को दूर करने का आह्वान किया। श्री मोदी ने सभी क्षेत्रों में महिलाओं के लिए समान अवसर की आवश्यकता पर बल दिया। प्रधानमंत्री ने सहकारी क्षेत्र, विशेषकर डेयरी क्षेत्र में महिलाओं के योगदान को याद किया। उन्होंने स्वयं सहायता समूहों के माध्यम से महिलाओं की एकजुटता को परिवर्तन का एक शक्तिशाली साधन बताया। महिलाओं के नेतृत्व वाले विकास के प्रति सरकार की प्रतिबद्धता को पुष्टि करते हुए श्री मोदी ने कहा कि मुद्रा योजना के तहत 70 प्रतिशत से अधिक ऋण महिलाओं को स्वीकृत किए गए हैं। उन्होंने शासन, व्यापार, अंतरिक्ष और प्रौद्योगिकी से लेकर सशस्त्र बल तक श्रम बल में महिलाओं की भागीदारी बढ़ाने की भी बात की। केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्री स्मृति ईरानी ने अपने संबोधन में तकनीक साम्यता मंच सहित कई गतिशील परिणामों के लिए जी ट्वेंटी के भारत के अध्यक्ष पद की भूमिका की सराहना की। उन्होंने आशा व्यक्त की कि मंत्रिस्तरीय बैठक की सभी कार्य उन्मुख प्रतिबद्धताओं में महिलाओं के नेतृत्व वाला विकास केंद्रीय होगा। इस बैठक में जी ट्वेंटी सदस्यों, आमंत्रित देशों और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के प्रतिनिधि मंडलों के प्रमुखों के नेतृत्व में 150 से अधिक प्रतिनिधि भाग ले रहे हैं। सम्मेलन के दौरान गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल ने शिल्प, पोषण, भोजन, स्वास्थ्य, शिक्षा, कौशल, व्यापार और अर्थव्यवस्था में महिलाओं पर ध्यान केंद्रित करते हुए भारत एट 75 महिलाओं का योगदान विषयों पर एक प्रदर्शनी का उद्घाटन भी किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 2024 के लोकसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर आज राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन के सांसदों के साथ बैठक करेंगे। सूत्रों के अनुसार प्रधानमंत्री आज शाम उत्तर प्रदेश के काशी, गोरखपुर और अवध क्षेत्र के एनडीए सांसदों के साथ बैठक करेंगे। गृह मंत्री अमित शाह और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह इसमें शामिल होंगे। प्रधानमंत्री आज ही तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरल, पुडुचेरी, लक्षद्वीप तथा अंडमान निकोबार द्वीप समूह के एनडीए सांसदों के साथ भी वार्ता करेंगे।
सोमवार को प्रधानमंत्री ने पश्चिमी उत्तर प्रदेश, बुंदेलखंड और ब्रज क्षेत्र तथा पश्चिम बंगाल, झारखंड और ओडिशा के एनडीए सांसदों के साथ बैठक की थी। इन समूहों का गठन एनडीए घटकों के चुनाव के दौरान अधिक तालमेल बिठाने के लिए किया गया है। मणिपुर हिंसा के मुद्दे पर विपक्षी दलों के हंगामे के कारण लोकसभा की कार्यवाही आज दिन में दो बजे तक के लिए स्थगित कर दी गई है। कार्यवाही शुरू होने पर कांग्रेस, डीएमके, टीएमसी, जेडीयू और अन्य दलों के सदस्य नारे लगाते हुए अध्यक्ष के आसन के पास आ गए। वे सदन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बयान की मांग कर रहे थे। शोर शराबे के बीच पीठासीन अधिकारी ने प्रदर्शनकारी सदस्यों से अपनी सीट पर जाने की अपील की, लेकिन उनका विरोध प्रदर्शन जारी रहा। पीठासीन अधिकारी ने हंगामे के बीच प्रश्नकाल चलाने की कोशिश की, लेकिन सफल नहीं हुए। बाद में सदन की कार्यवाही दिन में दो बजे तक के लिए स्थगित कर दी गई। उधर राज्यसभा की कार्यवाही शुरू होने पर सभापति जगदीप धनखड़ ने मणिपुर हिंसा और अन्य मुद्दों को लेकर विपक्षी दलों के स्थगन प्रस्ताव के नोटिस को स्वीकृति नहीं दी। विपक्ष के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने इस मुद्दे पर चर्चा कराने और प्रधानमंत्री के बयान की मांग की। सभापति ने कहा कि वे प्रधानमंत्री को सदन में आने का निर्देश नहीं दे सकते क्योंकि ये उनका विशेष अधिकार है। कांग्रेस, टीएमसी, डीएमके, एनसीपी, वामदल, आम आदमी पार्टी और समाजवादी पार्टी सहित नाराज विपक्षी सदस्यों ने सदन से वॉकआउट किया। संसद में जारी गतिरोध के बीच राज्यसभा के सभापति जगदीप धनखड़ ने आज राज्यसभा में विपक्ष के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे के साथ बैठक की। इस बैठक में एनसीपी नेता शरद पवार और कांग्रेस के जयराम रमेश भी शामिल हुए। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन की अध्यक्षता में आज माल और सेवा कर जीएसटी परिषद की आज बैठक होगी। इसमें ऑनलाइन गेमिंग और कैसीनो पर 28 प्रतिशत कर लगाने के तौर तरीकों को अंतिम रूप दिए जाने की संभावना है। परिषद ने 11 जुलाई को अपनी पिछली बैठक में ऑनलाइन गेमिंग, कैसीनो और हॉर्स रेसिंग पर 28 प्रतिशत कर लगाने को मंजूरी दी थी। बाद में केंद्र और राज्य के कर अधिकारियों की विधि समिति ने कर मामलों के लिए सप्लाई वैल्यू से के संबंध में जीएसटी परिषद के विचार के लिए नियमों का मसौदा तैयार किया है। परिषद की आज वर्चुअल बैठक में समिति की सिफारिशों पर चर्चा होगी। ऑल इंडिया गेमिंग फेडरेशन ने जीएसटी फैसले पर असंवैधानिक और असंगत बताया। विदेशों से चलाए जा रहे ऑनलाइन गेमिंग कंपनियों पर कर लगाए जाने के बारे में राज्यसभा में पूछे गए प्रश्न के लिखित उत्तर में वित्त राज्य मंत्री पंकज चौधरी ने कहा कि जीएसटी कानून में कर भुगतान न करने वालों के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए पर्याप्त प्रावधान है।
रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा है कि उनका मंत्रालय यात्रियों की सुरक्षा के लिए प्रतिबद्ध है। लोकसभा में एक प्रश्न का उत्तर देते हुए उन्होंने कहा कि रेलवे स्टेशनों पर सीसीटीवी कैमरे लगाने से अपराधों को कम करने में काफी मदद मिली है। उन्होंने कहा कि अब तक आठ सौ छियासठ स्टेशनों पर सीसीटीवी कैमरे लगाए गए हैं और वीडियो निगरानी के माध्यम से रेलवे स्टेशनों पर मानव तस्करी के कई मामलों का पता लगाया है। श्री वैष्णव ने कहा कि अंतर्राष्ट्रीय सीमा क्षेत्र पर स्थित रेलवे स्टेशनों पर विशेष उपाय किए गए हैं। मंत्री ने कहा कि उन स्टेशनों पर निगरानी कैमरे लगाने और रेलवे सुरक्षा बल की तैनाती के अलावा अपराधों को रोकने और यात्रियों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए सीमा सुरक्षा बल और स्थानीय पुलिस की भी मदद ली जा रही है। इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी राज्य मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने कहा है कि दूरसंचार क्षेत्र डिजिटल अर्थव्यवस्था का विस्तार करने और 2026 तक पाँच खरब डॉलर की अर्थव्यवस्था का लक्ष्य हासिल करने में बड़ी भूमिका निभा रहा है। आज सुबह नई दिल्ली में मीडिया को जानकारी देते हुए उन्होंने कहा कि भारत के ट्रैकर में व्यापार आसान बनाना शामिल है और सरकार कई सुधार कार्यक्रमों को लागू कर रही है। आज देश में मोबाइल फोन निर्यात किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि एनडीए सरकार में स्थिरता है और सकारात्मक विचार है और निवेशक देश में तेजी से निवेश कर रहे हैं। एक अन्य ब्रीफिंग में सड़क परिवहन, राजमार्ग और नगर विमानन राज्य मंत्री वी के सिंह ने कहा कि राष्ट्रीय राजमार्गों पर खुफिया प्रणाली लगाई जा रही है और सरकार बैरियर के बिना ट्रोलिंग लगाने की योजना तैयार कर रही है। उन्होंने कहा कि ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क का नए तरीके से उपयोग किया जा रहा है। श्री सिंह ने कहा कि नेटवर्क से जुड़ी ग्राम पंचायतों की संख्या एक रिकॉर्ड बन गई है। उन्होंने बताया कि फाइव जी नेटवर्क देश में छह सौ इकतीस जिलों में पहुंच गया है और सरकार छह सिक्स सिक्स जी नेटवर्क की दिशा में काम कर रही है कि हरियाणा के अन्य हिस्सों में कुछ घटनाएं सामने। उच्चतम न्यायालय में आज संविधान के अनुच्छेद 370 को निरस्त करने को चुनौती देने वाले कई याचिकाओं पर सुनवाई शुरू हुई है। इसके माध्यम से पूर्ववर्ती जम्मू कश्मीर राज्य का विशेष दर्जा खत्म कर दिया गया था। मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता में पांच न्यायाधीशों की पीठ इन याचिकाओं पर आज से रोजाना सुनवाई करेगी। वरिष्ठ अधिवक्ता कपिल सिब्बल अनुच्छेद 370 निरस्त करने के खिलाफ याचिकाकर्ताओं की ओर से दलील देने की अगुवाई कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि वे अपने दलील कल जारी रखेंगे। मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ ने कहा कि न्यायालय याचिकाकर्ताओं की ओर से श्री सिब्बल को सभी पहलुओं पर अपनी दलीलें प्रस्तुत करने की अनुमति देगा। अन्य अधिवक्ता कुछ पहलुओं पर अपनी दलीलें दे सकते हैं ताकि बहस में व्यवधान न आए। अनुच्छेद 370 और जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम 2019 के प्रावधानों को निरस्त करने के बारे में चुनौती देने वाले कई याचिकाओं को 2019 में संविधान पीठ को भेज दिया गया था। हरियाणा में 31 जुलाई को दो समुदायों के बीच हिंसक झड़पों के बाद नूह और उसके आसपास के जिलों में स्थिति शांतिपूर्ण बनाई हुई है। किसी भी आकस्मिक घटना को रोकने के लिए नूह, फरीदाबाद, पलवल और गुरुग्राम में धारा 144 लागू है। नूह और गुरुग्राम तथा फरीदाबाद के कुछ हिस्सों में इंटरनेट सेवाएं निलंबित है। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।